हेलो दोस्तों, आज मैं बना रही हूँ Creamy White souce pasta. उसके लिए मैंने एक कटोरी पास्ता लिया है तो चौथाई चम्मच नमक डालकर और थोड़ा सा तेल डालकर इसको बॉईल करने के लिए रख दिया है। इतने बॉईल होता है तो मैं सब्ज़ियाँ तैयार कर लेती हूँ। मैंने गाजर, ब्रोकली, शिमला मिर्च और प्याज ली है। हम इन सब्जियों को सॉर्टेड की कर लेंगे। थोड़ा सा मैंने इसमें तेल लिया है, ज़्यादा तेल नहीं लेना है, थोड़ा सा ही तेल लेना है। और अब इसको प्याज को थोड़ा सा तल लेंगे। जब प्याज थोड़ी सी नरम हो जाएगी फिर मैं इसमें गाजर, ब्रोकली और शिमला मिर्च डाल देती हूँ। सब्जियों को अच्छी तरह से सॉर्टेड कर लेंगे। इसमें थोड़ा सा नमक, काली मिर्च और ऑरिगेनो ये डालकर और इसको थोड़ा सा चलाकर और अलग प्लेट में इसको निकाल लेंगे। इतने पास्ता भी मेरा बॉईल हो गया था, इसको छान लेते हैं। अब पास्ता के लिए क्रीम बनानी है तो मैंने बटर लिया है और मैदा ली है। जितना मैदा उतना ही बटर। अब इसको ऐसे भून लेंगे जैसे हलवे के लिए सूजी को भुना जाता है। अच्छे से भून लेंगे, थोड़ी सी खुशबू भी आएगी और जब भुन जाएगा तो अपने आप ही पता चल जाएगा, खुशबू भी आ जाती है। और इसमें हल्का सा निवाया दूध, जैसे जैसे हम दूध इसमें छोड़ते जाएँगे ऐसे ऐसे हम इसको चलाते रहेंगे जिससे इसमें फुटकियाँ ना पड़े। और गैस को मंदी करके ही करना है, हल्की करके गैस को, तब इसमें दूध डालना है। इसमें जो मैंने सॉर्टेड की थी वेजिटेबल्स तो वो डाल दी है मैंने। पास्ता भी डाल दिया है। अभी बहुत ही अच्छी क्रीम बन चुकी है और इसमें पास्ता को लपेट देंगे। इसमें मैंने चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो डाल दिया है और थोड़ा सा नमक भी मैं डाल दूँगी। ये हमारा पास्ता तैयार हो गया है बिल्कुल। इसको आप चाहो तो अगर बाद में खाओगे तो फिर इसमें थोड़ा सा गरम दूध डालकर इसको दोबारा से गरम कर सकते हैं, नहीं तो ये बहुत गाढ़ा हो जाता है। थोड़ा सा गरम दूध डालकर भी इसको दोबारा गरम कर सकते हैं। और लेकिन ये बहुत गरम गरम अभी ताज़ा ताज़ा ही बहुत अच्छा लगता है। इसको चिली फ्लेक्स ऊपर से डालकर सर्व करेंगे। अगर आपको मेरी recipe पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.